हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं युवराज मिश्रा और आप देख रहे हैं Auto experts. तो आज मैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूं Tata nexon के ऊपर। यहाँ पे एक्चुअली Tata nexon की फर्स्ट पेड सर्विस के ऊपर कि इसमें कितना अमाउंट आता है, कितना खर्चा आता है Tata nexon डीजल के ऊपर फर्स्ट पेड सर्विस, जो कि 22,000 किलोमीटर्स पे होती है एज पर मैनुअल। तो यहाँ पे हम लोग इस वीडियो में सब यही कवर करने वाले हैं कि कितना अमाउंट आया एंड आ, मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा सर्विस सेंटर के तरफ से, कैसी सर्विस प्रोवाइड की गई है एंड अभी तक आ, कार में कोई प्रॉब्लम आई कि नहीं एंड क्या पार्ट्स चेंज हुए वो सब। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, लाइक कर दीजिएगा वीडियो का, नोटिफिकेशन बेल आइकन आपको सब्सक्राइब बेल आइकन के बगल में आपको दिख रहा होगा ताकि हमारी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास आती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँ तो कार मेरी चली हुई है seventeen thousand four hundred and ninety one. तो बट अभी मैंने स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो बोला कि 22,000 पे होती है, बट अगर आप वो ट्वेंटी फिफ्टीन थाउजेंड पे आप थर्ड सर्विस कराओ, जो कि आपको मालूम होगा कि 15,000 पे थर्ड फ्री सर्विस होती है, बट मैंने यहाँ पे 10,000 किलोमीटर्स में कराई थी बिकॉज वन ईयर हो गया था। तो अब यहाँ पे मुझे मेरी जो है 17,491 चली हुई है एंड यहाँ पे मैंने साढ़े सात हज़ार किलोमीटर से 100 किलोमीटर पहले करा ली सर्विस, बिकॉज टाइम इशू था एंड थोड़ा पहले कराने से सही रहता है। तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ इसमें बिल कितना है एंड जो है मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा एंड क्लीनिंग कैसी रही, क्योंकि अभी सर्विस को हुए सिर्फ एक दो दिन दो दिन हुए हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो वीडियो में आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे पॉलिश लगी हुई है, यहाँ पे भी अच्छी पॉलिश लगी है, मतलब अभी तक पॉलिश की क्वालिटी भी जो है ठीक है, overall it's good enough. And वैसी वाली पॉलिश नहीं है जो कि यार उड़ जाए सिर्फ। आ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो चारों तरफ कुछ पॉलिश जो है बहुत अच्छी क्वालिटी की एंड जो मटेरियल्स यूज़ किए गए हैं। अब यहाँ पे मेन बात आती है कि एक्सपेंसेस कितने आए फोर्थ सर्विस में, तो वो है यार आपका ज़ीरो रुपीज़ कॉस्ट आया है मेरा फर्स्ट पेड सर्विस का भी। तो आप बोलोगे कैसे आया, तो यार मैंने जो है थर्ड सर्विस में एएमसी ली हुई थी सिर्फ फोर्थ सर्विस के लिए, मेंशन दैट सिर्फ फोर्थ सर्विस के लिए मैंने एएमसी ली, एएमसी ली हुई थी, जो कि एडवाइज़र ने बोली थी कि आपका फर्स्ट पेड सर्विस में ज़ीरो रुपीज़ कॉस्ट आएगा, सिर्फ लेबर चार्ज ही कटेगा। तो यहाँ पे बाकी कुछ कंज्यूमल्स डलते नहीं, सिर्फ टॉपअप होते हैं, तो उसका भी मुझे चार्जेबल चार्जिंग नहीं देनी पड़ी। यहाँ पे मेरा अगर मैं लेबर चार्ज के साथ बताऊँ तो मुझे यहाँ पे तीन सौ रुपये पे करने थे, बट एएमसी की वजह से वो भी नहीं पे हुए। और यहाँ पे मैंने थर्ड सर्विस में एएमसी के साथ कितना बिल पे किया था वो भी मैं आपको बता देता हूँ। Around thirty five to thirty six hundred के अराउंड पे किया था। एंड अगर मैं एटीन थाउजेंड के हिसाब से देखूं तो जैसे मैंने चलाया है, अगर मैं ट्वेंटी टू थाउजेंड के हिसाब से देखूं तो यार प्लेटिना जो है बजाज की उससे भी कम सर्विस है। अगर आप ऐसा प्लान लेते हो जैसा मैंने लिया है nexon डीजल के ऊपर, तो छत्तीस सौ रुपये पैंतीस सौ रुपये बहुत कम होता है आप इतना चला देते हो तो बहुत लो कॉस्ट सर्विस होती है। शायद से टोयोटा से भी लो कॉस्ट सर्विस है। अभी तक की मेरा एक्सपीरियंस ये है। एंड जो पार्ट्स भी मेरे कुछ चेंज हैं, जो ऑर्डर पे लगे हुए हैं, जो चेंज होने, मेरा फ्रंट वाला फॉग लैम्प है, मैं उसकी पिक डाल दूँगा। अभी एक्चुअली नाइट है तो आपको दिखेगा नहीं। वो ऑर्डर पे गया हुआ है, उसमें फॉग जमी हुई थी। एंड यहाँ पे आ, मुझे थोड़ा सा डीजल जो है डीजल की जो महक है वो अंदर आ रही थी एंड बाहर भी थोड़ी सी डीजल की महक थी। तो यहाँ पे वो कुछ पार्ट डीजल ऑयल पेन का वो कुछ किए हैं ऑर्डर तो एक वो पार्ट है एंड आपका गियर नॉब जो है ये है, ये थोड़ा सा रफ दिख रहा होगा आपको वीडियो में, अगर समझ आए या ना आए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये थोड़ा सा रफ हो गया because of uses of sanitizer और यहाँ पे मुझे इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम था, निगल्स था कि यार ये जो है थोड़ा सा फंस रहा था, बटन ऊपर नीचे नहीं हो रहा था, अभी तो प्रॉपर हो रहा है। एंड यहाँ पे डोर्स से थोड़ी सी रैटलिंग नॉइजेस थी, आ, ये the co driver door and the co driver door back side door, तो इन दोनों डोर्स में थोड़ा सा रैटलिंग नॉइज थी, तो वो भी अब प्रॉपर फिक्स्ड हो चुकी है। तो मुझे कहीं से भी अब रैटलिंग नॉइज नहीं है, because मेरा कानपुर में जो है रोड्स वो ख़राब ही है, अच्छी नहीं है, बहुत कम ही अच्छी होंगी। तो यहाँ पे रैटलिंग नॉइज़ जो है सत्रह अठारह हज़ार किलोमीटर बाद बन जाती है। ये तो चलिए टाटा की कार है, मारुति की कार होती या किसी लाइट बिल्ड की कार होती कंपनी की, तो यार वो पूरी बजने लगती। एंड सच बताऊं तो इसकी प्लास्टिक क्वालिटी इस प्राइस पॉइंट में अभी तक मुझे बहुत कम रैटलिंग नॉइज आई थी एंड वो भी सही कर दी गई है, तो बहुत बढ़िया है। मुझे कहीं से भी डैशबोर्ड से, पिलर से, कहीं से भी रैटलिंग नॉइज नहीं आ रही है, तो वो भी एक चीज़ है। एंड यहाँ पे एवरेज भी मैं आपको दिखा दूं अभी कितना है, तो मेरा अराउंड थर्टीन का एवरेज दे रही है। अभी टू एटी सिक्स किलोमीटर चल चुकी है जब फुल टैंक मैंने कराया था, और ट्रिप भी टू सेवेंटी टू है, उसमें थर्टीन पॉइंट वन का एवरेज है। तो अभी डिस्टेंस टू एम्प्टी दिख रही है टू फिफ्टी किलोमीटर अराउंड है। तो यहाँ पे एवरेज भी अच्छा अच्छा है, because जो है एवरेज भी अब सही हो गया, because Kanpur जो है सिटी बहुत कंजस्टेड टाइप की। एंड हाँ, मुझे एक और प्रॉब्लम थी कि आ, इसमें लैग आ गया था, मतलब थोड़ा सा पावर लॉस लग रही थी। जैसे मैं कहीं स्टिप स्पीड ब्रेकर में, यहाँ पे एक्चुअली कंस्ट्रक्शन के उसमें यहाँ पे लोग बहुत स्टिप स्पीड ब्रेकर बना देते हैं, रोड सही करते नहीं है, तो वो डिफरेंट मैटर हो गया। तो इस वजह से यहाँ पे मुझे थोड़ा सा पावर लॉस लग रहा था कहीं कहीं जो बड़े स्पीड ब्रेकर्स थे, हैवी बम्स थे उस पर, तो वो भी मैंने दिखाया, बट वो भी लैपटॉप से उन्होंने कुछ करके क्लीन किया और अपडेट किया है, तो उससे वो भी अब सही हो गया है बिल्कुल। एंड मुझे कोई भी दिक्कत नहीं हुई है। एंड इन्होंने बहुत अच्छी बहुत अच्छी तरीके से सर्विस की है कार की। एंड अब फिर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे सर्विस होगी, तो वो भी अब देखते हैं उसका service cost कितना आएगा, because मैंने उसकी कोई एमसी नहीं ले रखी है। अब मैं nexon की एएमसी लूँगा, वो भी पी टू पी वाली, एंड आपका extended warranty, because two years हो जाएंगे अराउंड जून में, फर्स्ट ऑफ जून को, तो उससे पहले मैं ले लूँगा। एंड बाकी मुझे कोई भी इशू नहीं लगे इस कार के साथ। अभी तक आप मेरा एक्सपीरियंस पूछोगे nexon के साथ सेवनटीन थाउजेंड, साढ़े सत्रह हज़ार किलोमीटर तक का एक्सपीरियंस मेरा कैसा रहा है, तो वो मैं इसको थम्सअप देना चाहूँगा यार।
एफर्टलेसली बिकॉज़ थोड़ा सा मुझे स्टार्टिंग में माइलेज का इशू था, वो सिर्फ मेरी कार के साथ था, मेरी डीजल nexon के साथ था, बट अब वो भी थोड़ा सॉर्टेड लग रहा है, तो कोई दिक्कत मुझे लग नहीं रही कार के साथ। अच्छा अमाउंट ऑफ ग्राउंड क्लियरेंस है यार, आप कहीं भी कुदा सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। एंड uh, कोई भी रैटलिंग नॉइज़ नहीं है अभी तक। तो प्लास्टिक क्वालिटी को मैं इसलिए बार बार बोल रहा हूँ रैटलिंग नॉइज़ नहीं है, बिकॉज मेरी एक्सयूवी है उसमें बहुत ज़्यादा रैटलिंग नॉइज़ है, चारों डोर से 500 है, 300 नहीं 500, तो उसमें बहुत ज़्यादा रैटलिंग नॉइज़ है, बट वो 65,000 चल चुकी है, उससे ऊपर ही चल चुकी है, तो उसमें भी चलता है इतना, कोई बात नहीं। बट अभी तक इसकी प्लास्टिक क्वालिटी बहुत अच्छी, बिकॉज ये सिटी में ज़्यादा चली है, हाईवे में ये 4-5 बार गई होगी, इससे ज़्यादा नहीं गई होगी। एंड और वो भी बहुत शॉर्ट टर्म के लिए गई होगी, ज़्यादा लॉन्ग रन के लिए नहीं गई है, ये भी मैं आपको मेंशन कर दूं। तो अभी तक मेरा एक्सपीरियंस मैंने आपको बता दिया बहुत अच्छा है। अगर कोई यार nexon डीजल की तरफ जाना चाह रहा है तो यार आराम से चला जाए। और हाँ, एक और चीज़ मैं मेंशन कर दूं, डीपीएफ की कोई भी वार्निंग लाइट मुझे अभी तक नहीं आई है। आ, ये शायद से मेरे एरिया की फ्यूल क्वालिटी की वजह से हो या किसी और वजह से, बट मैं रैश ड्राइव नहीं करता, ये आप लोग, बिकॉज जो लोग ज़्यादा आराम से चलाते हैं बेसिकली उनके लिए लोग कहते हैं कि यार इस वजह से आ जाती है, बट मैं रैश ड्राइव नहीं करता। और इस आ, मेरा आज तक भी कोई भी डीपीएफ वार्निंग लाइट नहीं आई, जो कि एक अच्छी चीज़ है। <laughs> अब मैं वीडियो में बोल दिया, पता चला आ गई तो फिर अगली वीडियो बनानी पड़ेगी उसकी, वो तो फिर अलग चीज़ हो जाएगी। तो यहाँ पे अभी तक मेरा एक्सपीरियंस आप पूछेंगे तो बहुत बढ़िया रहा है, आप जा सकते हो nexon के ऊपर और कोई भी इश्यूज नहीं है, निगल्स नहीं है। एंड जो भी आपको चेंज होना होता है वारंटी में, छोटे मोटे निगल्स आ जाते हैं, वो वारंटी में चेंज कर देते हैं। अगर पार्ट्स नहीं है तो ऑर्डर करते हैं, तो कोई आपको बोलने वाली बात नहीं होती कि भैया ये आप चेंज क्यों नहीं कर रहे हो, वो मना नहीं करेंगे। तो that's it for this video. मैं यहाँ पे फर्स्ट पेड सर्विस का एक्सपीरियंस बताने वाला था। तो thanks watching auto experts, bye. Subscribe कर लीजिएगा चैनल को, नोटिफिकेशन बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। Thanks for watching.